यह भी आगाह करना चाहता हूं कि अब वो समय दूर नहीं है जब टेलीफोन कंपनीज भी सिबिल को एकसेस करेंगी एक्ट के अंदर यह भी दिया गया है कि कौन-कौन से लोग सिबिल संस्था से रिपोर्ट ले सकते हैं उसमें टेलीफोन कंपनीज का भी नाम है तो अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो आप साबधान हो जाईए क्योंकि हो सकता है कल को जब आप कोई नया सिम खरीदने ज करोगे और आपको टेलीफोन कनेक्शन, फोन कनेक्शन, सिम नहीं मिलेगा तूसरी बात यह है कि मेरी कुछ HR मैनेजर से बात हो रही थी यूमेन रिसोर्स मैनेजर से एक मेटिंग में गया था, एक कॉंफरेंस में गया था, उन्होंने मुझे बताया कि जो अच्छी अच्छी कमपनीज हैं, उन्होंने जब वो केंडिडेट का इंटर्व्यू लेते हैं, जोब देने के लिए, तो साथ में ये बोलना शुरू कर और वहां पर सिविल स्कोर खराब हुआ, तो हो सकते हैं उस नोकरी से भी हाथ दोना पड़ जाएं, और क्योंकि कोई अच्छी कमपनी अच्छा बैक्गरांड चेक करती है, किसी भी केंडिडेट का, उसकी पास्ट जोब्स चेक करती है, उसकी क्वालिफिकेशन चेक करती ह उसका फेंडि बैक्रांड चेक करती है, तो वो ये भी चेक करती है कि क्या इस व्यक्ति में financial honesty है, commitment है, क्या ये व्यक्ति ethical है, कहीं ये व्यक्ति disabled तो नहीं है, अगर आपका civil score अच्छा है, तो इसका मतलब है जो आपकी personality के दूसरे गुन है, वो भी reflect होते हैं उस score से, इसक तो यह सब जो अधर वर्चूज हैं वो आपका सीविल स्कोर आपकी परस्नेलिटी के बारे में रिफ्लेक्ट करता है वो सकता है वो एच्चार मेनेजर आउट राइटली आपको रिजेक्ट ना करें आपको एक्स्प्लेनेशन का चांस दे परन्तो यदि आपके सीविल में बहुत ज़्यादा खराबी हैं बहुत ज़्यादा डिफॉल्ट हो रखे हैं और आप वह अकांटेंट की जोग करने गए हो तो बताओ आप कितने परस्न चांस से फिर आपके सेलेक्ट होने के या आप किसी भी सीनियर पोजिशन के लिए गए वह तो सिविल के कहानी सिर्फ लोन लेने तक सिमित नहीं है सिविल के कहानी टेलीफोन कंपनीज तक भी जाती है कल फ्यूटर में आपकी इंप्लउमेंट तक भी जा सकती है और मैं तो यहां तक भी कहूँगा कि मैं फिल्म देख रहा था कल रात को अक्षे कुमार की टोईलेट एक प्रेम का था उसमें हीरो हीरोइन से प्यार करता है और हीरोइन प्यार में पड़ जाती है और सपने बुनने लगती है कि हमारी शादी होगी और हम एक अच्छा सा घर खरी देंगे जब शादी करके हिरोईन ससुरा जाती है तो वो बैंक मेरेजर बैंक को फोन करती है लोन एप्लिकेशन के लिए एक्जेकेटिव घर पे आता है और सिविल रिपोर्ट सामने आती है तो पता लगता है पती ने बहुत सारे डिफॉल्ट कर रखे हैं स्वोर 500 से भी नीचे हैं ओमलोनी नी मिल सकता अब ओमलोनी मिल सकता अब बीरी ने शादी से पहले तो शिविल चक्ना नहीं था पती का तो अगर पती की कोई लोट्री लग जाए या उसके दादा पड़ दादाओं का कोई पुष्टेनी घर उसके नाम हो जाए तो तो बात अलग है वरना एक आम आदमी के लिए बिना होम लोन लिए होम खरीदना आसान बात नहीं है तो मेरा तो ये भी सुझाव है जितने भी प्रोस्पेक्टिव ब्राइड्स और प्राइड ग्रूम्स हैं दुल्ले और दुल्हन हैं कि आप जिससे भी शादी करो उसे बोलो प्यार से की बुरावत मानिये पर जनम कुंडली के साथ साथ अपनी सिबिल रिपोर्ट भी दे दीजिए तो आपको पता लग जाएगा कि कहीं ऐसा नहीं हो महल तो बहुत आलिशान दीख रहा हो घर तो बड़ा आलिशान दीख रहा हो होने वाले दुल्हे का और सिबिल रिपोर्ट में पांच डिफोर्ट दीख रहे हो क्रेडिट कार्ड के और परसनल लोन के तो थोड़ा गहराई में जाने की आवशकता है मजाग की बात नहीं है और है भी it is how you take it तो हो सकता है मेरे इस वीडियो से आपको कुछ और एक्स्ट्रा जानकारी मिली हो और आपकी समझ सिबिल वर्जन 2.0 के बारे में बड़ी हो और आपकी अवेरनेस इस बारे में है या आज भी आप उसे लाइटली ले रहे हैं तो इस ऐसा लेना बंद कर दीजिए क्योंकि फ्यूचर में आपके लिए और बड़ी परेशान परेशानिया पैदा हो सकती है अगर आपने अपने सिबिल को ठीक से मैनेज नहीं किया तो अरे हाँ एक बात तो बता ना भूल अपने अपने और अपने अपने लिए और मेरा यकीन मालिये एक भी दिन उसे किराया लेट नहीं किया क्योंकि उसकी आदत में शामिल है EMI यकीराया तमाम फिनेंशल दिक्कतों के बावजुद समय पर देना